हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे Vk special YouTube चैनल पे। और आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा PhonePe एप्लीकेशन से मनी ट्रांसफ़र कैसे करते हैं। मैं आज की इस वीडियो पर आपको बताने वाला हूं। अगर आप PhonePe एप्लीकेशन से मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। आज की इस वीडियो पर मैं आपको फुल डिटेल के साथ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि PhonePe एप्लीकेशन से मनी ट्रांसफ़र कैसे करते हैं। एंड गाइस, इस वीडियो पर मैं आपको PhonePe के पांच तरीके के बारे में बारे में बताऊंगा जो कि न्यू अपडेट में आए हैं। PhonePe एप्लीकेशन के पांच तरीके हैं, पांच तरीके से आप पेमेंट कर सकते हो कहीं पर भी। तो ये वीडियो पर मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा और स्टेप बाय स्टेप एक एक करके हर तरीके के बारे में आपको समझा दूंगा। तो आज की इस वीडियो को आप आखिरी तक देखना। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो चलो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आपको PhonePe एप्लीकेशन को ओपन करना। अगर आप PhonePe एप्लीकेशन नहीं है आपके पास तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उधर से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। PhonePe एप्लीकेशन जैसे आप डाउनलोड करोगे तो आपको ओपन कर लेना है। ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा। अब बात करते हैं PhonePe एप्लीकेशन से मनी ट्रांसफ़र करने के पांच तरीके जो मैं इस वीडियो पर आपको बताऊंगा। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक करके बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले तरीके के बारे में। तो पहला तरीका गाइस है कि इधर पर एक ऑप्शन मिलेगा स्कैन वाला, आप इधर पर क्लिक करोगे एंड जो भी आप क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तो आप क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। आपने देखा होगा आप ऑफलाइन शॉप में जाते होगे, उधर पर क्यूआर कोड रखे रहते हैं। तो वो क्यूआर कोड PhonePe का हो या फिर Google pay का हो या फिर पेटीएम का हो या फिर किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का क्यूआर कोड हो, आप उस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हो PhonePe एप्लीकेशन से और पेमेंट कर सकते हो, पेमेंट सक्सेसफुल चला जाएगा। तो पहला तरीका ये हो जाता है। एंड गाइस सब बात करते हैं दूसरे तरीके के बारे में। दूसरा तरीका, अगर आपका कोई भी फ्रेंड है या कोई भी है जिसको PhonePe एप्लीकेशन वो यूज करता है और वो आपसे ये बोलता है कि मेरे PhonePe नंबर पर पैसे भेज दो, तो आप कैसे भेजोगे इसके PhonePe नंबर पर पैसे? तो इधर पर एक मोबाइल वाला ऑप्शन है, इधर पर एक मोबाइल एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा टू मोबाइल नंबर, आपको क्लिक करना है। जैसे आप टू मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन में क्लिक कर दोगे तो उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा इंटर मोबाइल नंबर, ठीक है, and new mobile number click कर देना है। जिस भी मोबाइल नंबर पर आप पैसे भेजना चाहते हो उस मोबाइल नंबर को आप कुछ इस तरह से एंटर करिएगा। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद उसका नाम आ जाएगा, उसका नाम पे आपको क्लिक करना है। एक बार कंफर्म कर ले कि उसका नाम है या नहीं, तो उससे पूछ के आप कंफर्म कर लीजिएगा। एंड गाइस उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब जितना पैसा भी आपको भेजना है, जैसे कि मुझे एक हज़ार रुपये भेजना, मैं एक हज़ार रुपये इधर पर करूँगा, अपना बैंक अकाउंट इधर पर देखने की मिल रहा। आपको पे वाले ऑप्शन में क्लिक करके अपना यूपीआई पिन दे देना एंड आपकी पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं अपने तीसरे तरीके के बारे में। तो तीसरा तरीका के बारे में बात कर लेंगे तो इधर पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा टू बैंक यूपीआई आईडी, आपको क्लिक करना है एंड जैसे गाइस आप इधर पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा। अगर आप किसी को किसी के भी बैंक अकाउंट नंबर पर पैसे भेजना चाहते हो, समझो आप PhonePe एप्लीकेशन यूज करते हो और सामने वाला जो है जिसको आपको पैसे भेजना है वो किसी भी एप्लीकेशन को यूज नहीं करता है, लेकिन उसके पास एक अकाउंट है, बैंक अकाउंट है और वो बैंक अकाउंट में आपसे पैसे मांग रहा है, तो आप PhonePe एप्लीकेशन से बहुत ज़्यादा आसानी से पेमेंट कर सकते हो उसके बैंक अकाउंट में। उसके लिए आपको क्या करना है, प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, अब आपको उससे पूछ लेना है कि उसका किस बैंक में अकाउंट है। तो समझो जिसको मुझे पैसे भेजना है उसका account State Bank of India में है, तो मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को क्लिक करूँगा। अगर आपको बैंक नहीं मिलता, जो भी बैंक बताता है, जिस भी बैंक में आपको पैसे भेजना, आप इधर नीचे करके स्क्रॉल कर सकते हो, नहीं तो सर्च वाला ऑप्शन मिल जाएगा, आप डायरेक्ट ही इधर पर सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो इधर पर सर्च भी आप कर सकते हो। तो मैं इधर पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर क्लिक कर दूंगा। उसके बाद मैं उससे अपन उसका अकाउंट नंबर मांग लूँगा, जो भी वो अकाउंट नंबर देगा वो मैं अकाउंट नंबर लिख दूंगा। उसके बाद उसके बैंक का एक आईपीसी कोड रहेगा, वो आपको मांग के आईपीसी कोड एंटर कर देना अगर PhonePe एप्लीकेशन आईपीसी कोड मांगता है तो। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करके आप पेमेंट कर सकते हो। तो ये हो जाता है तीसरा तरीका। अब बात करते हैं चौथे तरीके के बारे में। अगर कोई ऐसा बंदा है जिसको पैसे भेजना और वो आपसे बोलता है कि मेरी यूपीआई आईडी पर पैसे भेज दो। अब यूपीआई आईडी भी क्रिएट होती है, PhonePe एप्लीकेशन में होती है, भीम एप्लीकेशन में होती है, ऐसे Amazon pay application, Paytm application, Google pay application, जितने भी एप्लीकेशन है जो यूपीआई वाले एप्लीकेशन है उनमें यूपीआई आईडी क्रिएट होती है। तो अगर कोई भी आपको यूपीआई आईडी भेजता है और बोलता है कि मेरी यूपीआई आईडी पे पैसे भेज दो, तो आपको सिंपल सा यूपीआई आईडी वाले ऑप्शन में क्लिक करना है एंड उसके बाद प्लस वाले ऑप्शन में आप क्लिक करना है। इधर पर उसकी यूपीआई आईडी लिखना एंड नेक्स्ट वेरीफाई वाले ऑप्शन में क्लिक करना, उसका नाम आ जाएगा वेरीफाई होने के बाद एंड फिर आप उसको पेमेंट कर सकते हो। तो इस तरह से आप यूपीआई आईडी पर पैसे कर सकते हो। ये हो जाता अपना चौथा तरीका। अब एक लास्ट पांचवा तरीका है, ये देख सकते हो यूपीआई नंबर वाला। अब जैसे यूपीआई आईडी बनती है ना, इसी तरह से यूपीआई नंबर भी बनता है और जो यूपीआई नंबर है ना वो सब एप्लीकेशन का बनता है। जितनी भी यूपीआई एप्लीकेशन है ना उन सब एप्लीकेशन का यूपीआई नंबर बनता है। तो आपको यूपीआई नंबर वाले ऑप्शन में क्लिक करना। अगर कोई आपसे बोलता है कि यूपीआई नंबर पर पैसे भेजो मेरे, तो आपको जाना यूपीआई नंबर वाले ऑप्शन में, ऐड, ऐड यूपीआई नंबर पर क्लिक करना नीचे की तरफ। उसके बाद इधर पर यूपीआई नंबर आठ से लेके नौ अंक तक का रहता है, ठीक है, आठ अंक का रहेगा या फिर नौ अंक का रहेगा, तो उसका यूपीआई नंबर डाल देना, वेरीफाई वाले ऑप्शन में क्लिक करना, उसका नाम आ जाएगा। नाम आने के बाद आप डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हो। तो, तो गाइस कुछ इस तरह से पांच तरीकों के बारे में मैंने बता दिया पेमेंट करना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हो भाई चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसी वीडियो देखने के लिए आज की वीडियो नहीं। Thanks for watching, bye bye.